हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ मूंग दाल की न्यू रेसिपी, प्रोटीन फाइबर से भरपूर। ये एक कटोरी मूंग की दाल है। इसे तीन से चार बार वॉश करके डेढ़ गिलास पानी डालकर चार से पाँच घंटे के लिए सोक होने के लिए रख दिया है। ये देखिए, दाल हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। इसे तीन से चार बार पानी में हमने रगड़ के इसके छिलके निकाल लिए। इसमें पानी अब बिल्कुल नहीं है और इसे मिक्सी जार में डालकर इसे इस तरह से हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, और दो चम्मच बैटर इसका निकाल कर अलग रख लेंगे। अब एक कटोरी लेंगे, इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसे पतला घोल बना लेंगे। ये देखिए, अब हम इसको एक साइड रखेंगे और ये मूंग दाल का पेस्ट जो है, इसमें हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और हल्का सा नमक डालेंगे, जिससे कि हमारा बैटर हल्का सा नमकीन हो जाए। ये देखिए, इस तरह से पेस्ट हमारा ये तैयार हो चुका है बैटर। अब कढ़ाई में ऑयल डालेंगे और ये थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लेंगे, ऑयल गरम है। थोड़ा थोड़ा बैटर लेंगे और मीडियम साइज़ की पकौड़ियाँ हम बनाएंगे इस तरह से। ये सब्ज़ी हम बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं और लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है, आप जैसा खाना पसंद करते हैं। पकौड़ियों को हम नब्बे परसेंट सेकेंगे इस तरह से अलटते पलटते। ये देखिए, सिक चुकी हैं और इनको मैंने ये पूरा बैटर मैंने दो बार में सेंका है। ये देखिए, पकौड़ियाँ हमारी तैयार हैं। अब ऑयल कम कर लिया है, जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे और छः सात कलियाँ ये लहसुन की पेस्ट बना लिया है, इसको डालेंगे और कलर चेंज होने तक इसको भूनेंगे। ये देखिए, अब डालेंगे मसाले का घोल और इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक ये ऑयल रिलीज ना कर दे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए, ये मूंग दाल का जो पेस्ट था, इसको थोड़ा सा पानी डालकर इसमें इसको पतला कर लिया है ऐसे। और अब हम इस मसाले में डालेंगे ये और थोड़ा सा पानी डालेंगे इसे और इसे बराबर चलाएंगे। इसमें कोई भी गांठ लम्स ना रहे, इसे हमें बराबर चलाते रहना है। ये देखिए दोस्तों, ये सब्ज़ी बहुत ही यम्मी बनती है, इसे हर कोई खा सकता है, ये बादी भी नहीं होती है। और आपके यहाँ इस सब्ज़ी को क्या बोलते हैं ज़रूर कमेंट में बताएं। इसे हमें बराबर भूनना है। ये देखिए, इसका कलर चेंज होने लगा है।
मसाला हमारा ये पूरी तरह से भुन चुका है। ये देखिए करछी में आ रहा है पूरा एकदम से। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे बराबर चला, चलाएंगे जिससे कि इसमें एक भी लम्स ना रहे। इसे इस तरह से इसका एक पतला सा घोल बना बना लेंगे। ये देखिए, अब हम फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे फिर बराबर चलाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी करके हमें डालना है इस जगह। ये देखिए, और यहाँ मैंने इसमें दो बड़े गिलास पानी डाला है। ये मैं दो से तीन लोगों के लिए सब्जी बना रही हूँ। नमक डालेंगे। नमक हमें ध्यानपूर्वक डालना है क्योंकि हमने पकौड़ियों में भी नमक डाला हुआ है। एक उबाल आने देंगे और बराबर चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे। जो ये पकौड़ियाँ हमने बनाई हैं इन्हें हल्के हाथों से दबाएंगे जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए, इसके अंदर ये ग्रेवी चली जाए। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करेंगे। गरम मसाला डालेंगे और इसे सात से आठ मिनट के लिए हम पकने देंगे। ये देखिए दोस्तों, सब्जी हमारी ये सात से आठ मिनट के बाद ये देखिए सब्जी हमारी रेडी है। ये देखिए, अगर आपकी सब्जी, आप ग्रेवी आपकी गाढ़ी है तो आप गर्म पानी डालकर इसे पतला कर सकते हैं। पकौड़ियाँ हमारी ये देखिए सॉफ्ट हो चुकी हैं और अलग बर्तन में इसे तुरंत कर लेंगे। ये देखिए सब्जी कितनी यम्मी बनी है। एक बार कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं। इसे रोटी, पूड़ी किसी के भी साथ एंजॉय करें और स्पेशली चावल के साथ। ये चावल के साथ बहुत ही यम्मी लगती है। ये देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है।